स्वागत है दोस्तों आप सबका आज के इस धमाकेदार वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Malta versus Cyprus cricket match के Dream11 team prediction के बारे में। सो दोस्तों बेस्ट विनिंग टीम बना के देने वाला हूँ, पिच रिपोर्ट बताने वाला हूँ and captain and vice captain कैसे बनाना है, साथ ही कितने बल्लेबाज, कितने गेंदबाज, कितने ऑलराउंडर आपको अपनी टीम में लेने हैं, सबके बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक देखिएगा। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं इस इंटरेस्टिंग वीडियो की। सो दोस्तों सीरीज चल रही है European cricket international Malta 2023 और इस सीरीज का ये चौथा match है जहाँ पे माल्टा का match साइप्रस से होने जा रहा है और ये match जो है Marsa sport club Marsa Malta में खेला जाएगा। इस match की जानकारी मैं आपको बता दूं तो माल्टा वर्सेज साइप्रस और 19 नवंबर यानी कि आज के दिन सात बज के पंद्रह मिनट पे ये match शुरू होगा Marsa sport club Marsa Malta में। एम्पायर की बात करें match के अधिकारी की तो देखिए जीत पटेल, सैमुअल स्टेनिसलॉस और यश सिंह। रेफरी की बात करें तो स्टेफन गोच रेफरी हमें देखने को मिलते हैं। अब match के पूर्व अवलोकन की बात करते हैं। सो माल्टा ने इस श्रृंखला में दो match खेले और वे पहले स्थान पर अपनी पकड़ मजबूत करने की कोशिश करेंगे, जबकि साइप्रस ने भी श्रृंखला में दो match खेले और वे वर्तमान में अंक तालिका में दूसरे स्थान पर है। अंक तालिका आपके सामने है, आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन पे। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं तो देखिए Marsa sport club Marsa Malta में ट्रैक काफ़ी संतुलित है, जिसमें बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को ही मदद मिल सकती है। पिछले पांच मैचों में इस मैदान पर पहली पारी का औसत स्कोर 142 रन है। इस मैदान पर तेज गेंदबाज काफ़ी सफल रहे। हमारा सुझाव है कि आप अपनी टीम में अधिक से अधिक तेज गेंदबाजों को सुनें। सीधे मुकाबलों की बात करते हैं, इन दो टीमों के बीच खेले गए तीन मैचों में माल्टा के खिलाफ साइप्रस का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है और ये रुझान जारी भी रह सकता है। दोनों टीमों के बल्लेबाजों ने अब तक अपनी अपनी टीमों के लिए सबसे ज़्यादा फैंटेसी अंक बनाए। सो तीन बल्लेबाज विकेटकीपर की बात करते हैं। पहला है बसिल गॉर्ज, इन्होंने पांच मैचों में एक सौ अट्ठावन रन बनाए। दूसरा है जेसन खान, इन्होंने चार मैचों में 112 रन बनाए। तीसरा है समाल सदुन, इन्होंने तीन मैचों में 93 रन बनाए। अब बात करते हैं तीन गेंदबाजों की। सो पहला है रोशन श्रीवर्धना, इन्होंने तीन मैचों में 25 रन बनाए और तीन विकेट लिए। दूसरा गेंदबाज है वकार अली, इन्होंने चार मैचों में तीन रन बनाए और चार विकेट लिए। तीसरा जो गेंदबाज है वो है वसीम अब्बास, इन्होंने पांच मैचों में दो विकेट लिए। अब बात कर लेते हैं ऑलराउंडर खिलाड़ियों की। सो पहला ऑलराउंडर खिलाड़ी है तरनजीत सिंह, इन्होंने तीन मैचों में तीस रन बनाए।
दूसरा ऑलराउंडर खिलाड़ी है मंगला गनासेकरा, इन्होंने तीन मैचों में 21 रन बनाए। सो बात कर लेते हैं यहाँ पे कप्तान और उपकप्तान के सुझाव की। सो कप्तान के तौर पे आपको बसिल गॉर्ज को सिलेक्ट करना है, one of the best player है। उप कप्तान के तौर पे रोशन सिरिवर्धना को आप सिलेक्ट कर सकते हैं, बढ़िया विकेट ये हर match में ले रहे हैं। अब बात करते हैं दोनों टीमों के स्क्वाड की। सो जैसा कि आप देख रहे हो माल्टा का स्क्वाड आपके सामने है, सिमिलरली साइप्रस का स्क्वाड भी आप अपनी स्क्रीन पे देख ही पा रहे हो। बनी बनाई फैंटेसी टीम भी मैं आपको बता देता हूँ, आप जो चाहे चेंजेज इस टीम के अंदर कर सकते हो। सो कप्तान विकेट कीपर के तौर पे आपको रॉकी डाइनिस को लेना है, बल्लेबाज के तौर पे बसिल गॉर्ज, जिसन खान और मोहम्मद कासिम को लेना है। ऑलराउंडर के तौर पे सूरज दाराई, तेजविंदर सिंह, तरनजीत सिंह, प्रियन पुष्पराजन, नरेंद्र नेगी और महबूब अली को लेना है। गेंदबाज आप विमल खंडूरी को लीजिए एंड कप्तान जो है आप जिसान खान को ले सकते हैं। उप कप्तान आप प्रियन पुष्पराजन को बना सकते हैं। सो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पे पहली बार आए हो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाले समय में हर एक छोटे बड़े match का अपडेट आपको यहीं पे मिलेगा, सो बेल आइकन को भी प्रेस जरूर रखिएगा। Thanks for watching.